नमस्कार देवी और सज्जनों, मैं मनीष गौड़, स्वागत है आप सभी का आज के इस कार्यक्रम में। आज मैं आप सभी को हमारे समाज का सबसे संवेदनशील मुद्दा तलाक रोकने के ज्योतिषीय उपायों के बारे में चर्चा करूंगा, जिससे आप फिर से अपना सुखी दाम्पत्य जीवन शुरू कर सकते हैं या कर सकती है। कई बार पति के ना चाहते हुए भी पत्नी तलाक लेना चाहती है, तो कई बार पति के ना चाहते हुए पत्नी तलाक लेना चाहता है, लेकिन ऐसा करने से अल्टीमेटली नुकसान तो दोनों का ही होता है। रोज रोज के लड़ाई झगड़ों से परेशान होकर तलाक लेना बहुत ही सीधा और सरल उपाय लगता है, लेकिन समय निकल जाने के बाद पता चलता है कि यह फैसला तो बहुत ही गलत और दर्दनाक साबित हुआ। कहा जाता है पति पत्नी के बीच लड़ाई झगड़ा, रूठना मनाना, नाराज होना तो आम बात है, लेकिन कभी कभी ये इस हद तक बढ़ जाते हैं कि इसके कारण रिश्तों में हमेशा के लिए दरार पड़ने लगती है। पति पत्नी के बीच तलाक की बात तक पहुंच जाती है। जो पति पत्नी शादी के वक्त एक दूसरे के साथ जीवन भर निभाने की कस्में खाते हैं, वही किसी एक जरा सी की किसी एक की गलती के कारण सदैव के लिए दूर हो जाने का निर्णय ले लेते हैं। अगर किसी की नाराजगी या रूठी पत्नी या पति को तलाक मनाने की कोशिश के पश्चात भी रिश्ते अगर ठीक नहीं हो पा रहे हैं, तो आज मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूं उनको आजमा कर जरूर देखें। ज्योतिष की माने तो इन उपायों से जल्दी आपके बिखरे रिश्ते फिर से मधुर हो जाएंगे और आप वापस से अपना दाम्पत्य जीवन सुखी सुखी गुजार पाएंगे। अगर आपका पति या पत्नी आपसे नाराज है तो आपको लाख कोशिश के पश्चात आपसे रूठा हुआ है तो आप बिल्कुल नहीं घबराएं। आप क्या करें, शुक्रवार की रात को एक बेदाग नींबू लें और उस नींबू पर हल्दी और सिंदूर की मदद से अपने जीवन साथी का नाम लिख दें। यानी कि आपको पहले थोड़ी सी हल्दी में मांग भरने वाला जो सिंदूर होता है उसको भी मिक्स करना है, उसके पश्चात थोड़ा सा पानी और थोड़ा शहद मिक्स करके उसका एक लिक्विड पेस्ट बना लेना है और उस पेस्ट से नींबू पर आप किसी भी माचिस की तिल या पेन की सहायता से उसको डुबोकर पति या अपने पति अपना जो जीवन साथी है उसका नाम लिख लें। उसके पश्चात उस नींबू को लाल कपड़े में बांध दें और रात्रि के समय अपने सिरहाने रखकर सो जाएं और अगले दिन शनिवार को इसे किसी बहते पानी में बहा दें या फिर बहता पानी ना मिले तो आप किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे बड़ा सा खड्डा खोदकर इसे दबा दें और घर आकर भगवान के सामने धूप दीप अगरबत्ती करके फिर से अपने दाम्पत्य जीवन की सुखी प्रार्थना की प्रार्थना करें। आप देखेंगे इस उपाय के कुछ ही दिनों पश्चात आपके जीवन साथी के मन से तलाक लेने का विचार है वो हट जाएगा। इसे पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करेंगे उतना ही अच्छा रिजल्ट देखने को आपको मिलेगा। अक्सर पत्नियों की भी शिकायत रहती है कि उनके पति उन पर किसी प्रकार का ध्यान नहीं देते, उन्हें रुचि नहीं लेते, इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। कहीं महिलाओं का अपने पति पर यह भी शक रहता है कि कहीं उनका बाहर किसी अन्य स्त्री के साथ प्रेम प्रसंग या चक्कर तो नहीं चल रहा है, जिसके कारण बात तलाक तक नौबत आ गई हो। तो ऐसे में आपको क्या करना है, आप शनिवार के दिन सुबह एक काले कपड़े में जटा वाला जो नारियल होता है उसे लपेट लें। कपड़े में नारियल को लपेटने से पहले आप उस नारियल पर काजल की सहायता से 11 बिंदी लगा लें। उसके पश्चात आपको काजल और एक्स्ट्रा लेके छोटी सी कांच की शीशी में डाल दें और उस कांच की शीशी में थोड़ी सी सरसों के तेल की 8 बूंदें काउंट करके टपका के उस कांच की शीशी में भर लें और कांच की शीशी को अच्छे से बंद कर लें। अब इन सारी सामग्री को अपने पलंग के नीचे रात को रख के सो जाए। सुबह अगले दिन अपने ऊपर से लेके नीचे तक 8 बार उसे घुमाकर किसी भी सुनसान स्तर पर गाड़ आए। ऐसा करने के बाद पीछे पलटकर कतई ना देखें। कुछ ही दिनों बाद आपके तलाक की जो नौबत थी वो दूर हो जाएगी। यदि आपने जीवन साथी से तलाक नहीं लेना चाहते तो इसके लिए भी हमेशा पुरुषों को एक चीज़ को ध्यान रखना चाहिए। हर प्रत्येक पुरुष को सिद्ध अभिमंत्रित 6.25 रत्ती का ओपल रत्न अवश्य धारण करना चाहिए और महिलाओं को अपने शयन कक्ष के अंदर जहाँ वो सोती है तो एक सिद्ध अभिमंत्रित प्रेम वृद्धि यंत्र अवश्य लगाना चाहिए। इस यंत्र और इस रत्न के प्रभाव से चाहे परिस्थितियाँ कितनी भी खराब क्यों ना चल रही हो, जल्दी लड़ाई झगड़ा समाप्त होकर फिर से पति पत्नी में प्रेम बना रहता है। इन चीज़ों को आजमा कर आप अवश्य देखें। इसके अलावा तलाक को रोकने के लिए आप किसी भी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार के दिन माँ भगवती के सामने एक घी का दिया जलाएं और माता को लाल रंग की एक चुनरी ओढ़ाएं और लाल फूलों की माला भी अर्पित करें। इसके पश्चात 2 लौंग, 2 इलायची, 2 काली मिर्च का भोग लगाएं और भोग लगाकर इन सारे सामग्री को वापस से माँ का आशीर्वाद लेके जो लौंग, काली मिर्च और आपने इलायची चढ़ाई है उसे कूट पीस कर अपने जीवन साथी को खाने में या चाय में मिलाकर पिला दें। कुछ ही समय पश्चात आप देखेंगे आपके जीवन में जो समस्या कलह चल रही थी वो झगड़ा समाप्त हो जाएगा। तो मेरे प्रिय साथियों, ये थे तलाक रोकने के और फिर से दाम्पत्य जीवन को खुशहाल बनाने के अचूक उपाय। इसके अलावा आपके जीवन में ऐसी कोई गंभीर समस्या चल रही है और आप अपने स्थानीय पंडित जी को या फिर यूट्यूब को पूरा चेक करके खंगाल चुके और थक चुके हैं और कोई रिजल्ट नहीं मिला है, तो एक बार नीचे दिए गए टेलीफोन अपॉइंटमेंट अवश्य लें, जो कि फुल पेड सर्विस होगी। इसके अंदर आपको परामर्श के साथ आपकी समस्या का समाधान 100% दिया जाएगा। धन्यवाद।
क्या आप गुप्त शत्रुओं से हैं परेशान? क्या आप पर जल्दी जल्दी ही किसी की बुरी नजर लग जाती है, या फिर किसी ने आप पर करा रखा है ब्लैक मैजिक या तांत्रिक क्रिया जिससे आपके घर में है नेगेटिव एनर्जी का प्रभाव? क्या आप कोर्ट कचहरी के मुकदमे में फंस गए हैं, भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा, बार बार आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, बढ़ते हुए खर्चों के कारण आपके घर में हो रही है लड़ाइयाँ? आपको भी चाहिए अपने स्वयं के सपनों का घर, आपका ड्रीम हाउस। क्या अभी तक आप अपने सपनों की कार नहीं खरीद पाए हैं? क्या विदेश जाने का सपना अभी भी है अधूरा? तो सभी समस्याओं का पाए समाधान गुरुदेव मनीष जी गौर से। गुरुदेव से मिलकर हजारों लोगों ने अपने जीवन को संवारा है और आज सुखी जीवन का आनंद ले रहे हैं। अभी कॉल करें 9001867009 पर या 7976018329 पर।